आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर द्वारा संचालित ऑनलाइन ई शिक्षण में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। प्यारे भैया बहनों, नमस्कार। आज हम कक्षा चतुर्थी विषय हिंदी रचना अध्याय छः प्रकरण है विशेषण, इसके बारे में विस्तृत से अध्ययन करेंगे। पिछले वीडियो में हमने अध्याय पाँच में सर्वनाम का विस्तृत से अध्ययन किया था। विशेषण विशेषण को अंग्रेजी में एडजेक्टिव कहते हैं। विशेषण कब और कहाँ प्रयोग किया जाता है? संज्ञा और सर्वनाम शब्दों की विशेषता प्रकट करने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। जैसे कोई भी संज्ञा शब्द हो या सर्वनाम शब्द हो, उसकी विशेषता प्रकट होती है जिन शब्दों से, वही शब्द विशेषण कहलाते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में राम एक सुंदर लड़का है, तो इसमें राम संज्ञा शब्द है। सुंदर राम की विशेषता है कि वह सुंदर लड़का है, तो सुंदर शब्द विशेषण है यहाँ। काली गाय मीठा दूध देती है, तो काली गाय शब्द है वो संज्ञा शब्द है, काली और मीठा ये उसकी विशेषता है, दूध देती है। इसी प्रकार वाराणसी एक बड़ा शहर है, यानी वाराणसी संज्ञा शब्द है, इसकी विशेषता है कि वह सबसे बड़ा शहर है। इसी प्रकार सुंदर, काली, मीठा और बड़ा शहर ये विशेषण शब्द है। विशेषण के मुख्य रूप से पाँच भेद बताए गए हैं। पहला है गुणवाचक विशेषण, दूसरा है परिमाणवाचक विशेषण, तीसरा है संख्यावाचक विशेषण, चौथा है व्यक्तिवाचक विशेषण, पांचवा है सार्वनामिक विशेषण। हम पाँचों का एक एक करके विस्तृत से अध्ययन करेंगे। पहला है गुणवाचक विशेषण। जैसे गुणवाचक विशेषण, जो विशेषण संज्ञा अथवा सर्वनाम के नाम सर्वनाम के गुणों को प्रकट करते हैं उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। गुणवाचक विशेषण विशेष्य के गुण, रंग, रूप, आकार, स्थान, दशा, स्वभाव आदि का बोध कराते हैं। जैसे गुण में जैसे अच्छा, बुरा, उचित, अनुचित, पापी, दानी, संत, सज्जन, दुष्ट, सीधा, ये गुण के अंदर आते हैं। उसी प्रकार दशा में जैसे युवा है, मोटा है, भारी है, पतला है, गाढ़ा है। आकार में गोल, चौकोर, तिकोना, इस प्रकार के शब्द आते हैं। रंग में जैसे लाल, पीला वगैरह हो सकता है।
स्थान में चौकस, उजाड़, पहाड़ी है, सतही है, क्षेत्रीय है, ग्रामीण है, भीतरी है, पूर्वी है, पश्चिमी है। काल के अंदर वर्तमान, भूतकाल, भविष्य, प्राचीन, अप्राचीन, नया, पुराना, ये सारे इस प्रकार के इसके उदाहरण हैं। जैसे मोहन एक अच्छा लड़का है तो इसमें मोहन की एक अच्छा गुण प्रकट हो रहा है उसमें। यह गाय लाल रंग की है तो यानी ये जो गाय है वो लाल रंग की है, इसमें गाय का रंग कैसा है, लाल, उसकी विशेषता प्रकट होती है। अगला है परिमाणवाचक विशेषण। परिमाणवाचक विशेषण दो प्रकार के होते हैं मुख्य रूप से, एक निश्चित निश्चय परिमाणवाचक बोधक और एक होता है अनिश्चय परिमाणवाचक बोधक। यानी जो विशेषण शब्द विशेष्य के परिमाण या मात्रा का बोध कराते हैं उन्हें परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। इसमें विशेष्य शब्द प्राय द्रव्यवाचक संज्ञा होती है। जैसे पाँच किलो आटा समाप्त हो गया तो निश्चित मात्रा होती है, वह निश्चय परिमाणवाचक बोधक का प्रयोग होता है, उसमें संकेत करता है। तो पाँच किलो ये एक निश्चित है। इसी प्रकार गिलास भर दूध गिर गया, दस किलो आम सड़ गई, जो निश्चित मात्रा है वह निश्चयवाचक परिमाणवाचक में आएगा। जैसे थोड़ा दूध गिर गया, थोड़ा दूध गिर गया, इसका मतलब उसमें मात्रात्मक है लेकिन उसका निश्चित नहीं है, कितना थोड़ा का मतलब कितना कम ज्यादा, यानी पूर्ण पूर्ण रूप में स्पष्ट नहीं कर पा रहे। बहुत सा आम सड़ गए, बहुत से आम सड़ गए, मतलब निश्चित मात्रा में नहीं होने के कारण ये अनिश्चयवाचक परिणाम बोधक का संकेत करता है। इसी प्रकार अगला है संख्यावाचक विशेषण। जो विशेषण विशेष्य की संख्या से संबंधित विशेषता का बोध कराते हैं उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे एक, आधा, ये भी दो मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, एक निश्चयवाचक संख्यावाचक विशेषण, एक अनिश्चय संख्यावाचक विशेषण। इसमें मात्रात्मक होता है, संख्या का बोध होता है। पहले वाले परिमाण में यानी तोल, नाप तोल और मात्रा का बोध होता था। एक, आधा, चौथाई, पहला। दूसरा में ये तो है निश्चय संख्यावाचक, दूसरा है अनिश्चय संख्यावाचक विशेषण में है कुछ, कई, सब, कुल आदि। अगला है सार्वनामिक विशेषण।
सार्वनामिक विशेषण, जो सर्वनाम संज्ञा विशेषण रूप में प्रयुक्त होते हैं उन्हें सार्वनामिक या निर्देशक विशेषण भी कह सकते हैं। निर्देशक विशेषण प्राय सर्वनाम ही हुआ करते हैं। जैसे यह कुत्ता मेरा है, वह लड़का सोया है, कोई मनुष्य यहाँ खड़ा है, इस प्रकार। अगला है व्यक्तिवाचक विशेषण। व्यक्तिवाचक विशेषण जो मूल सर्वनामों में प्रत्यय लगाकर बनाते हैं, जैसे यह से ऐसा, वह से वैसा, इतना से उतना, कौन से कौन सा, कितना सा आदि। जैसे भारत से भारतीय, बनारस से बनारसी, यानी भारत से भारतीय मतलब ये प्रत्यय जुड़ा है, बनारस से बनारसी ई प्रत्यय, जौनपुर से जौनपुरी आदि। यह व्यक्तिवाचक विशेषण है। तो आज सी इतना ही पर्याप्त है। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। धन्यवाद।